आर ओ आर ओ के लिए हिंदी की प्लेलिस्ट आप लोग ज़रूर देख लीजिएगा। आज का जो विषय है, हमने बताया है कि पाँच छः सात दिन हम विशेषण विशेष्य पे फोकस करेंगे, क्योंकि इस टॉपिक से लोगों का ज़्यादा गलत हो रहा है। टेस्ट भी ले रहे हैं तो इसी टॉपिक से मैक्सिमम लोगों का गलत हो रहा है। तो कई बातें आपको इस वीडियो में पता चलेंगी। इस वीडियो में हम 2021 में जो आर ओ आर ओ प्रीलिम्स और मेंस हुआ था आपका, हिंदी का जो पेपर था, उसके विशेषण और विशेष्य के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। इन क्वेश्चंस को डिस्कस करते करते हमने जो परसों वाले वीडियो में नहीं किया था, उसमें कहा था मैंने ट्रिक आपको बताएँगे कि ट्रिक के माध्यम से आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं विशेषण विशेष्य के प्रश्नों को, खासकर पहचान कैसे कर सकते हैं कि ये विशेषण है या विशेष्य है। तो किस चीज का आप इस्तेमाल करिए, कौन सी ट्रिक का इस्तेमाल करिए, क्या जानकारी आपके पास होनी चाहिए, इसका प्रयोग अगर कर लेते हैं तो विशेषण विशेष्य आपका गलत होने वाला है नहीं, क्योंकि बहुत सरल टॉपिक है ये। समझने के लिए थ्योरी इसकी कितने प्रकार हैं, कहाँ ये आएगा, इसके लिए मैंने एक वीडियो बनाया हुआ है, उस वीडियो को आप जरूर देखिए। परसों ही वीडियो है, प्लेलिस्ट में पड़ा हुआ है हिंदी वाले में, ठीक है। और टेन ईयर का उसमें सॉल्व भी हमने करवाया है, उसको अगर सॉल्व कर लेते हैं तो आपकी प्रॉब्लम ही सॉल्व हो जाएगी। तो सॉल्व वाले वीडियो को जरूर देखिएगा, उसमें पूरे दस साल के पेपर को हमने सॉल्व करवाया है। तो चलिए फिलहाल देर न करते हुए शुरू करते हैं। पांडु शब्द विशेषण की दृष्टि से क्या है, ये पहला प्रश्न है आपका। अब यहीं से हम पहली ट्रिक आपको बता रहे हैं, या पहले ही ट्रिक बता देते हैं, आगे अप्लाई करेंगे तो आपको फायदा होगा। जो लोग ट्रिक को लिखना चाहें लिख सकते हैं। विशेषण विशेष्य को करने के लिए दो तरीका मैं आपको यहाँ पे बता रहा हूं। पहला तरीका यह है कि जब विशेषण विशेष्य पहचानना हो, समझ में ना आ रहा हो कि यह शब्द विशेषण है अथवा विशेष्य है, तो आपको क्या करना है, इसका वाक्य प्रयोग करना है। क्या करना है, विशेषण शब्द जो दिया हो उसका वाक्य प्रयोग कर लेना है। क्या करना है, वाक्य प्रयोग करना है। अब इसका वाक्य प्रयोग आप कैसे करेंगे, हिंदी वाले हिंदी में करेंगे, इंग्लिश में जिसको समझ में आता है उस विशेषण शब्द का इंग्लिश में ट्रांसलेशन करिए और इंग्लिश में उसका सेंटेंस बना लीजिए, ठीक है। अर्थात हिंदी और इंग्लिश दोनों में सेंटेंस आप बना सकते हैं। उस सेंटेंस को जब आप इस्तेमाल करेंगे, सेंटेंस में जब उस शब्द का इस्तेमाल करेंगे तो आपको अपने आप पता चल जाएगा कि ये विशेषण है अथवा ये विशेष्य है। बहुत आसानी से, इससे आसान कोई और तरीका नहीं है विशेषण विशेष्य पहचानने का, बशर्ते कि उसका अर्थ, उस शब्द का अर्थ आपको मालूम हो। अर्थ नहीं मालूम होगा तो फिर वाक्य प्रयोग का कोई मतलब होगा नहीं।
तो अर्थ भी मालूम होना चाहिए, इतना तो आपको, इतनी योग्यता आप में तो होनी चाहिए, क्योंकि आप भले इंग्लिश के छात्र हों, भले आपने हिंदी न पढ़ी हो, तो भी आप हिंदी बेल्ट में रह रहे हैं और आप हिंदी में काम करने जा रहे हैं, वो भी शासन स्तर पे, इतनी योग्यता तो आपकी होनी चाहिए। अगर नहीं है तो उसको डेवलप करने के लिए मैंने पहले ही बताया था कि आप न्यूज़पेपर आज से कितने साल पहले, मतलब साल नहीं, छः सात आठ महीने पहले बताया था, और बहुत सारे लोग उस पर काम किए हैं। हिंदी बहुत अच्छी हो गई, जिनकी शून्य थी उनकी बहुत अच्छी हो गई है, शून्य थी जिनकी हिंदी, जिनको समझ नहीं आते थे वर्ड्स, न्यूज़पेपर पढ़ पढ़ के सुन सुन करके उनकी बहुत मजबूत हो गई है। तो उन्होंने समय दिया है। हमने ऐसे लोगों को देखा है, आपको कभी मैं कॉपी शेयर करूँगा, अभी तक भेजते हैं हमको डेली, अभी तक भेजते हैं, एक पैरा लिखकर डेली भेजते हैं। बहुत अच्छा लगता है कि कितने डेडिकेटेड लोग हैं। जो हमने कहा था कि आप लिखिए डेली, जो समय इधर उधर जा, जा रहा है आपका, कम से कम न्यूज़पेपर से आर्टिकल कोई भी है उसको पढ़िए, बढ़िया सा एडिटोरियल जो पोर्शन आता है संपादकी, वहाँ से एक पैरा कोई भी लिख लीजिए छोटा सा, आपकी शब्दावलियों पर पकड़ बनेगी, हिंदी आपकी मजबूत होगी अगर कमजोर है तो। और काफी लोगों ने काम किया है, उसका रिजल्ट भी उनको मिलेगा, आप देख लीजिएगा। तो मेहनत तो अपने से करनी पड़ेगी आपको, सब कुछ बताया कराया नहीं आ सकता है, मेहनत आपको करनी होगी अपने आप पर। तो सबसे पहले अर्थ मालूम होना चाहिए, अर्थ है तो उसका मीनिंग बता, बनाया, वर्ड मीनिंग हिंदी इंग्लिश दोनों में वाक्य प्रयोग कर लेंगे, आपको पता चल जाएगा कि विशेषता बताई जा सकती है इसकी या विशेषता ये किसी की बता रहा है। ठीक है, जैसे अच्छा वर्ड हो गया, राम एक अच्छा लड़का है। अब यहाँ पे अच्छा क्या बता रहा है, राम की तारीफ कर रहा है ना, अच्छा लड़का है ये। कैसा लड़का है? अच्छा लड़का। हाँ, एक यहाँ पर प्रश्न, राम एक अच्छा लड़का है, यहाँ से भी बहुत सारे लोग कंफ्यूज रहते हैं। कंफ्यूज ये रहते हैं कि यहाँ राम विशेष्य होगा या फिर लड़का विशेष्य होगा। अब सोचिए आप लोग, क्योंकि ये अच्छा शब्द जो है वो राम की विशेषता बता रहा है या लड़के की विशेषता बता रहा है। अब आप प्रश्न उठाएँगे कि राम और लड़का तो एक ही हैं, और राम जब राम और लड़का जब एक ही हैं तो अच्छा ये विशेषता किसको बता रहा है? हम अगर विशेष पूछ ले तो हम राम को आंसर करेंगे या लड़का को आंसर करेंगे? आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करिएगा, क्योंकि इसका आंसर मैं अभी नहीं देने वाला हूँ, इस क्लास के अंत में दूँगा। बहुत इंटरेस्टिंग है ये प्रश्न, आया है, लोगों ने गलत किया है, आगे भी गलत होने की संभावना रहेगी, इसलिए यहाँ पर मैंने ये उदाहरण, चूँकि मैं जानबूझकर नहीं बोला हूँ, ये अचानक से ये उदाहरण निकल आया, और ये उदाहरण चूँकि निकल आया, आगे आने वाले किसी सेशन में आता है ये चीज, लेकिन अभी ही आगे अच्छी बात है, आप लोगों की किस्मत अच्छी है कि इस तरह के कंफ्यूजिंग क्वेश्चंस पहले ही डिस्कस हो जा रहे हैं।
तो हम इसको लास्ट में डिस्कस करेंगे। आप लोग आंसर दीजिए कमेंट बॉक्स में, देखना चाहता हूँ कि किसने क्या आंसर दिया है। राम विशेष्य होगा या फिर लड़का विशेष्य होगा यहाँ पे। अच्छा में तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पे पहचान जाएँगे आप अच्छा तारीफ़ कर रहा है। इनडायरेक्टली राम की तारीफ़ कर रहा है और यहाँ पर डायरेक्टली लड़के की तारीफ़ कर रहा है। लेकिन यहाँ पे विशेष क्या होगा, इसको आपको आंसर करना है। तो वाक्य से आपको पता चल गया कुल मिलाकर कि अच्छा क्या है, गुड क्या है, ये विशेषण है, विशेषता बता रहा है ये। ओके? तो यहाँ पर पांडु शब्द है। देखिए, पांडु शब्द का जो शाब्दिक अर्थ होता है इसका, वो होता है पीला। क्या होता है? पीला होता है। और पीला कल हमने डिस्कस परसों वाले वीडियो में किया था, क्या है? रंग है। और रंग क्या है? गुणवाचक विशेषण है। क्या है ये? गुणवाचक विशेषण है। तो यहाँ पर जब गुणवाचक विशेषण हो गया तो आप टिक कर दोगे आराम से तुरंत, ये तो विशेषण है। लेकिन यहीं पे आप गलत हो जाओगे, त्रिनेत्र आपको खोलना है। पांडु तो किसी का नाम भी हो सकता है ना, और पांडु किसका नाम हो सकता है? पांडु एक रोग का भी नाम है, एक रोग का नाम है। और पांडु एक व्यक्ति का भी नाम है जिसका वर्णन महाभारत में आप सुनते हो, जिनके पुत्र थे पांडव, पांडु से जो उत्पन्न हुए। तो ये संज्ञा भी है, पांडु संज्ञा भी है और पांडु को विशेषण की तरह भी प्रयुक्त किया जा सकता है पीला के अर्थ में। अब यहीं पर आपको दूसरी ट्रिक भी समझ में आ गई। दूसरी ट्रिक क्या, आपने ध्यान दिया कि पांडु अर्थ पीला, अर्थात यहाँ पे पर्यायवाची का भी आप प्रयोग कर सकते हो। मतलब विशेषण है या विशेष है, अगर आपको शब्द समझ में नहीं आ रहा है, शब्द थोड़े से टफ हैं, तो आप उनका अर्थ अगर निकालने में सक्षम हैं, अगर आपने पर्यायवाची पढ़ा है, क्योंकि पढ़ना ही है, दस प्रश्न पर्यायवाची से भी आएगा आपको प्रीलिम्स में, मेंस में भले पर्यायवाची नहीं है, तो जो आपने पर्यायवाची पढ़ा है उसी का यहाँ पर प्रयोग कर दीजिए। अगर वो शब्द नहीं बन रहा है, उससे वाक्य नहीं बन रहा है, तो उसके पर्यायवाची से वाक्य बनाइए, आपको समझ में आ जाएगा कि विशेषण है या विशेष्य है। ये दो ट्रिक निंजा ट्रिक है, इनसे बढ़िया कोई ट्रिक बनी नहीं है विशेषण विशेष्य पहचानने के लिए। बाकी बुद्धि का ही आपको प्रयोग करना पड़ेगा। ये दो ऐसे ट्रिक हैं जो आपको पकड़ पकड़ा देंगे कि भाई यही विशेषण है, तुरंत आप पहुँच जाओगे वहाँ तक। लेकिन फिर भी त्रिनेत्र खोल के रखना है। कभी-कभी ऐसा भी हो सकता है कि विकारी विशेषण भी हो सकता है, अर्थात परिवर्तन हो सकता है, उसमें कभी विशेषण कभी विशेष्य हो सकता है। वो विकारी मतलब जिनका प्रयोग विभिन्न रूपों में विभिन्न तरीके से किया जा सकता है, वो विकारी हो गए।
और विशेषण आ, मतलब कि अविकारी मतलब जिनमें कोई विकार न हो, एक ही तरीके से वो प्रयोग किए जाएँगे। ठीक है, ये विकार कई तरीके से हो सकता है, जिसके बारे में हमने कल वर्णन किया था, विकारी शब्द क्या होते हैं, अविकारी शब्द अविकारी शब्द क्या होते हैं। तो ये भी एक प्रकार का विकार उत्पन्न हो रहा है, ये अर्थ में विकार उत्पन्न हो रहा है यहाँ पे, वहाँ पे शब्द में विकार उत्पन्न हो रहा था। ठीक, तो अर्थ में जब विकार उत्पन्न होगा तो भी आपको पहचानना है, शब्द में विकार उत्पन्न होगा तो उतना फ़र्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि तब तो वो विशेषण ही रहेगा। लेकिन अगर अर्थ में विकार उत्पन्न हुआ तब यहाँ पे विशेषण न रखकर वो विशेष्य हो जाएगा। ठीक है, तो उस वीडियो को ज़रूर आप लोग देखिएगा, प्लेलिस्ट में मौजूद है। तो पांडु शब्द विशेषण की दृष्टि से क्या है? विशेषण और विशेष दोनों है, क्योंकि पांडु रोग का नाम, व्यक्ति का नाम, और पांडु ये एक पांडु का जो अर्थ होता है पर्यायवाची होता है, पीला होता है, और पीला क्या है? ये गुणवाचक विशेषण है। कोई आदमी आया है, वाक्य में प्रयुक्त विशेषण है, हमने आपको बताया था। कोई, ये क्या है? अब यहाँ पे देखिए पूरा विशेषण का नाम नहीं दिया हुआ है, लेकिन आपको समझ जाना है कि ये संज्ञा के पहले सर्वनाम का प्रयोग हो रहा है, तो कोई सार्वनामिक विशेषण है। और सार्वनामिक विशेषण में हमने आपको छह प्रकार बताए, चार प्रकार बताए थे। उन चारों प्रकार में से कौन सा है ये? ये है अनिश्चयवाचक। यहाँ पर निश्चित नहीं है कि कौन आया है, दरवाजे पे कोई खड़ा है पीछे, है ना, हम उसको देख तो पा नहीं रहे हैं, तो कोई आदमी आया है, जाकर देखो। तो ये कोई क्या है? अनिश्चयवाचक है। ए वाला राइट आंसर होगा। सौ गुना लंबा में विशेषण का कौन सा भेद है? सौ गुना लंबा में विशेषण का कौन सा भेद है? तो बहुत आसान है इसको बताना। एक गुना, दो गुना, तीन गुना, चार गुना, ये तो आपकी परिभाषा में ही आ जा रहा है। जो चीज परिभाषा में आ जा रही है उसमें क्या सोचना, परिभाषा पढ़कर जाइए, आंसर करके आइए। आवृत्तिवाचक विशेषण, जिसकी आवृत्ति हो रही हो, जो तुलनात्मक रूप से दिखाता हो कि कितना ज्यादा है, कितना गुना है, तो ये क्या हो जाएगा? आवृत्तिवाचक हो जाएगा। सी वाला राइट आंसर। प्रयागराज में दसवां व्यक्ति कोरोना पीड़ित है में दसवां शब्द क्या हो जाएगा? अब यहाँ पे एक टेक्निकल चीज है, वो मैं आपको बताऊँगा, पहले प्रश्न का उत्तर आप लोग दीजिए। प्रयागराज में दसवां व्यक्ति कोरोना पीड़ित है, तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, ये क्या बता रहा है? ये क्या बता रहा है? क्रम बता रहा है, किस क्रम में आ रहा है कोई। हमने बताया था खंबे का उदाहरण आपको याद होगा, पहला, दूसरा, तीसरा, दसवां, सौवां, ग्यारह सौवां, ये सब क्या हो जाएगा? क्रमवाचक हो जाएगा, है ना। क्या हो जाएगा? क्रमवाचक विशेषण हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर अगर ये दिया होता, ये शब्द, यहाँ पर कमी किस चीज की लग रही है? प्रयागराज में हर दसवां व्यक्ति, क्या? हर दसवां व्यक्ति, यहाँ पे हर लग जाता, कोरोना पीड़ित है, तब ये वाक्य पूर्ण होता। ये अपूर्ण, ये अशुद्ध वाक्य है अगर देखा जाए, इसके अर्थ में जाया जाए तो। तो प्रयागराज में हर दसवां व्यक्ति कोरोना पीड़ित है, अगर यह होता, ये कहना तो यही चाह रहा है लेकिन हर नहीं लगाया है, तो हर दसवां व्यक्ति अगर होता तब इसका उत्तर क्या हो जाता, यहाँ पर तो विकल्प दिया नहीं है, तब यह हो जाएगा प्रत्येक बोधक। क्या हो जाएगा? प्रत्येक बोधक हो जाएगा। लेकिन न तो विकल्प में प्रत्येक बोधक दिया है और न ही वाक्य में हर दिया है। हर दसवां हो जाता तो ये प्रत्येक बोधक हो जाता, हर नहीं दिया है, केवल दसवां दिया है, तो ये क्या हो जाएगा? दसवां, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, आपने देखा ये क्रमवाचक विशेषण हो जाएगा। तो बहुत सूक्ष्म सूक्ष्म अंतर है इन सब में। वाक्य पढ़िए, विकल्प देखिए, उसके बाद सोच समझ करके उत्तर करिए। यहीं पर हर दिया होता लेकिन आपके दृष्टि में केवल दसवां पड़ता तो आप क्रमवाचक लगा के चले आते, फिर गलत हो जाता। तो पूरा वाक्य पढ़ना है अच्छे से, बहुत समय मिलता है हिंदी पढ़ने के लिए, ठीक, क्योंकि एक एक प्रश्न का खेला है, एक एक प्रश्न का खेला है यहाँ पे। इनमें से खेलना शब्द से में से बना विशेषण है। अब यहाँ तो कोई आपको दिक्कत ही नहीं होगी, खेल शब्द तो इसी में आ रहा है। खेलना क्या है? ये क्रिया है, और क्रिया से विशेषण ये बन रहा है खिलाड़ी। हमने आपको बताया था संज्ञा से प्रत्यय आदि जोड़ करके विशेषण बना सकते हैं, ठीक है। कुछ शब्द होते हैं जो मूलतः विशेषण ही होते हैं, जैसे बहुत हो गया, सुंदर हो गया, ये क्या है? विशेषण ही है, मूलतः विशेषण है ये। खेलना शब्द से बना जो विशेषण है, क्रिया से भी विशेषण बनाया जा सकता है विभिन्न तरीकों से। तो खेलना से विशेषण क्या बना है? खिलाड़ी। सी वाला राइट आंसर। निम्नलिखित में से एक शब्द विशेषण नहीं है, इनमें से कौन विशेषण नहीं है ये पूछ रहा है। अकूत, अचार, अकर्ण और अचंड। अब यहाँ पे मैंने जो आपको ट्रिक बताई कि विशेषण कैसे पहचानेंगे, आपको अर्थ पता होना चाहिए इन सब का। अकूत मतलब क्या होता है, आप अक्सर सुनते होंगे, दिमाग थोड़ा सा दृष्टि, थोड़ा सा मेमोरी अपनी यहाँ पर दौड़ाएँगे, इसीलिए मैंने कहा न्यूज़पेपर पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगा किन शब्दों का कहाँ उपयोग होता है। न्यूज़ पर पेपर पढ़ने का जो क्रिया हमने बताई थी, हमने बताया था प्रीलिम्स, मेंस, निबंध, इंटरव्यू, इंटरव्यू किसका, पीसीएस आदि का जो भी परीक्षा देते हैं, आपका हिंदी इतना सुधर जाएगा कि आपको स्वयं विश्वास नहीं होगा कि आप, आपको तो हिंदी दस महीने पहले आती ही नहीं थी, आज आप हिंदी में विद्वान हो गए, बस एक छोटी सी क्रिया से। पंद्रह बीस मिनट क्रिया बताई थी हमने, अगर वो नहीं किया है तो फिर वो आपकी गलती है।
तो अकूत मतलब क्या होता है? आप अक्सर सुनते होंगे अकूत धन है भैया उनके पास, तो अकूत धन है लेकिन कैसा है? अकूत है। तो यहाँ अकूत तो अपने आप विशेषण है ना, धन की विशेषता यहाँ बता रहा है। धन तो है उनके पास लेकिन कितना है? अकूत धन है, अकूत धन है। अर्थात यहाँ पर क्या हो गया? अकूत विशेषण हो गया। अकूत मतलब अपरिमित, अथाह कह सकते हैं कि बेहिसाब धन है उनके पास। तो यहाँ पर आप इसका अर्थ निकाल करके, इंग्लिश में अर्थ निकाल करके, या फिर पर्यायवाची इसका जो है वो समझ करके आप आंसर कर सकते हैं, लेकिन शब्द का अर्थ आपको मालूम होना चाहिए। अकर्ण, अकर्ण मतलब, कर्ण मतलब होता है कान, अ मतलब होता है नहीं, अर्थात बहरा, बिना कान के। तो बहरा जो शब्द है ये क्या है? विशेषता बता रहा है ना, स्थिति बता रहा है किसी की कि व्यक्ति बहरा है। व्यक्ति कैसा है? बहरा है। व्यक्ति जो संज्ञा है इसकी विशेषता बता रहा है, इसके अर्थ को सीमित कर रहा है। संज्ञा को क्या कर रहा है? सीमित अर्थ प्रदान कर रहा है कि ये व्यक्ति बहरा है, औरों से अलग है, बिना कान के है। ये विशेषता बता रहा है कि नहीं बता रहा है? बिल्कुल बता रहा है। डी अचंड में आते हैं। अचंड का मतलब होता है दोस्तों सौम्य। क्या होता है? सौम्य। अब किसी की तारीफ में क्या बोला जाएगा? ये बालक बहुत सौम्य है। तो बालक की क्या हो रही? तारीफ हो रही है। तारीफ किस शब्द के द्वारा हो रही है? सौम्य है। अब कह रहे ये बालक बहुत शैतान है, तो शैतान क्या हो गया? अब यहाँ पर देखिए विलोम का भी आप प्रयोग करके अर्थ निकाल सकते हैं। तो वाक्य प्रयोग करना है, विलोम का करिए, पर्यायवाची का करिए। विलोम का करेंगे तो आपको पता चल जाएगा ये विशेषता बता रहा है कि नहीं बता रहा है। तो सौम्य भी विशेषता बता रहा है, इसका ठीक उल्टा शैतान, धृष्ट, वो भी विशेषता बता रहा है, निगेटिव नकारात्मक अर्थों में विशेषता बता रहा है। तो ये भी विशेषण हुआ, अचंड भी। बत, बचा अचार, अचार आप खाते हो, क्या है भाई? आपके घर फलों सब्जियों से बहुत सारे अचार बनाए जाते हैं। अचार का नाम तो सुना हो। अचार खटाई नहीं जानते तो क्या जानते हो यार फिर? अचार खटाई नहीं जानते तो क्या जानते हैं फिर? तो ये खाद्य सामग्री का नाम है अचार, है ना। तो अचार क्या है? ये संज्ञा है गुरु। क्या है ये? संज्ञा है। आपको कौन सा अचार पसंद है कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अचार के नाम से कभी कभी मुंह में पानी भी आ जाता है। लहसुन का अचार, करौंधे का अचार, मिर्च का अचार, है ना, वो जो आ, क्या कहते हैं बड़ा वाला मिर्च आता है, उसका नाम मैं भूल रहा हूँ, उसका अचार।
अदरक का अचार, नींबू का अचार। मुझे तो पसंद है आम का अचार, बहुत पसंद है, हमारी तरफ बनता ही बहुत है। तो आपको कौन सा पसंद है बताइएगा इसी के साथ ही। तो बी वाला जो है राइट आंसर है, ये विशेषण नहीं है, विशेष्य है, संज्ञा है। प्रताप सिंह का घोड़ा काला है, इनमें काला शब्द विशेषण की दृष्टि से क्या है? घोड़ा काला है विशेषण की दृष्टि से मैंने बताया विशेषण का जो प्रयोग होता है उस दृष्टि से दो प्रकार के विशेषण होते हैं, विशेष विशेषण या उद्देश्य विशेषण। अर्थात विशेषण का प्रयोग पहले हुआ हो और जिसकी ये विशेषता बता रहा है वो बाद में प्रयुक्त हुआ, अर्थात विशेष बाद में प्रयोग हुआ हो, तो, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये उद्देश्य विशेषण हो जाएगा या विशेष विशेषण हो जाएगा। इसका ठीक उल्टा जो है विधेय विशेषण होता है, अर्थात पहले विशेष का प्रयोग हो और बाद में विशेषता बताई जाए किसी शब्द से, अर्थात विशेषण का प्रयोग विशेष के बाद हो वाक्य में, तो ऐसा विशेषण क्या कहलाएगा, विधेय विशेषण कहलाएगा। तो यहाँ पे पूछ रहा है काला क्या है, तो काला जो है ये घोड़े के बाद आया है, घोड़े की विशेषता बता रहा है। तो जब घोड़े की विशेषता बता रहा है काला, अर्थात ये काला रंग का घोड़ा है, रंग बता रहा है, गुणवाचक विशेषण है। लेकिन यहाँ पर अर्थ जो वाक्य प्रयोग की दृष्टि से बता रहा है कि कौन सा विशेषण है। तो दो तरह के विशेषण हमने आपको बताए। विशेषण का प्रयोग बाद में हुआ तो विधेय विशेषण होता है, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या हो जाएगा, विधेय विशेषण हो जाएगा। ठीक है, और कोई विचार आपको नहीं करना है यहाँ पे। ये दो तरह के विशेषण की दृष्टि से इस प्रश्न को पूछा गया है, इन्हीं दोनों में से एक होता, सी वाला राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पे। तो उद्देश्य आपको देखना है कि प्रश्न पूछ क्या रहा है। एक वाक्य में विशेषण अशुद्ध है, वह क्या है? अब सुंदरी लड़की, सुंदर लड़की, सुंदर लड़का, सुंदर लड़के। सुंदर शब्द को हमने आपको क्या बताया था कि ये क्या है, ये अविकारी है। परसों वाले वीडियो में हमने विकारी और अविकारी शब्दों को बताया था। अविकारी मतलब जो बदल जाए, लिंग, वचन, कारक आदि के अनुसार जिनमें परिवर्तन हो जाता है। और जैसे हमने बताया था अच्छा, लड़का अगर है तो अच्छा हो जाता है, अच्छा लड़का, लड़की है तो अच्छी हो जाता है। यही अच्छा क्या है, बदल जाता है, अच्छी हो जाता है। तो अच्छा क्या है, ये विकारी विशेषण है, विकारी शब्द है। वहीं एक वाक्य में विशेषण अशुद्ध है। अब यहाँ पर आप आराम से बता सकते हैं कि अशुद्ध क्या है, सुंदरी लड़की नहीं होता है, सुंदर लड़की ही होता है, क्योंकि सुंदर ये क्या है, अविकारी शब्द है।
अविकारी शब्द है सुंदर, अविकारी विशेषण है, इसलिए इसका बदलेगा नहीं प्रयोग। सुंदर है तो सुंदर ही रहेगा, तो सुंदरी लड़की ये गलत हो जाएगा। सुंदर लड़की, सुंदर लड़का, सुंदर लड़के, कैसा भी लिंग वचन कारक हो, सुंदर सुंदर ही रहेगा। जिसकी विशेषता बताई जाए उसे क्या कहते हैं? ये तो बहुत आसान है, जिसकी विशेषता बताई जाए उसको विशेष्य कहते हैं। बी वाला राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में विशेष शब्द है, कौन सा विशेष शब्द है पूछ रहा है। विपन्न, वादी, विशिष्ट और मानस। अब यहाँ वही जो पहले प्रश्न में हमने ट्रिक बताया, पांडु वाले शब्द में एक ट्रिक बताया था हमने आपको, वहाँ पर एक ही शब्द था, यहाँ पे चार शब्द हैं, चार शब्दों में अप्लाई करना है, कोई बात नहीं है, समय बहुत रहता है। हिंदी को हल करने के लिए आपके पास पर्याप्त समय रहता है, तो इस पर्याप्त समय में आपको समय का सदुपयोग करना है। अब एक एक शब्द में आते हैं। विपन्न हमने अर्थ आपको कहा, संपन्न का उल्टा क्या होता है? विलोम शब्द पढ़ा है आपने, पर्यायवाची पढ़ा है, विलोम पढ़ा है, दोनों का यहाँ प्रयोग करिए। विपन्न किसका विलोम होता है? संपन्न का होता है। संपन्न मतलब क्या होता है भाई? अमीर, है ना, अमीर होता है। और अमीर क्या है? विशेषण है कि नहीं है? कोई व्यक्ति क्या है? अमीर है। व्यक्ति की यहाँ पर क्या हो रही? तारीफ हो रही, भाई अमीर है। मुकेश अंबानी अमीर है, अमीर व्यक्ति हैं। तो यहाँ पे अमीरी क्या है? अमीर क्या है? ये विशेषण है। तो जब अमीर विशेषण है तो इसका विलोम या जो इसका पर्यायवाची होगा वो भी तो विशेषण होगा। ये तो विशेषण हो गया, निकल लिए यहाँ से। हमको विशेष पहचानना है। अब आइए विशिष्ट में। ये विशिष्ट व्यक्ति हैं, विशिष्ट अतिथि हैं। अतिथि तो हैं, लेकिन कैसे अतिथि बहुत होते हैं आपके कार्यक्रम में। आप अतिथि तो बहुत बुलाते हैं, लेकिन विशिष्ट अतिथि हैं। वाक्य प्रयोग किए, साफ हो गया कि विशिष्ट जो है ये विशेष से बना है विशिष्ट। विशेष व्यक्ति, विशिष्ट व्यक्ति दोनों ही क्या है? विशेषण है। तो ये सी वाला भी विशेषण होगा। अब आइए वादी और मानस पे। बहुत सारे लोग वादी है ना, वादी प्रतिवादी, इस आधार पर कि कोई वादी है, ये व्यक्ति इस केस में वादी है, ये व्यक्ति इस केस में प्रतिवादी है। अब यहाँ पे वादी क्या है? विशेषण। व्यक्ति को सीमित कर रहा है ना, किसी मान लिया कि अमर है, कोई केस है, उसमें ये वादी है, तो अमर के अर्थ को सीमित कर रहा है वादी। तो वादी इस तरह से क्या है? विशेषण है। लेकिन चूँकि इसका प्रयोग हम विशेष की तरह भी कर सकते हैं, क्या त्रिनेत्र खोलना है यहाँ पे, क्योंकि मानस से हम इसकी तुलना कर रहे हैं यहाँ पर, तो क्या हम त्रिनेत्र ओपन कर सकते हैं अपने यहाँ पर विशेषण और विशेष की तरह यूज कर सकते हैं? तो बिल्कुल कर सकते हैं।
अब वादी की बात करते हैं। कहते हैं कि इस केस में, फलाना केस में जो वादी है वो बहुत खतरनाक है। वादी बहुत खतरनाक है या वादी बहुत चालाक है, बहुत चालाक है। अब ये चालाक किसकी विशेषता बता रहा है? वादी की। यहां पर इस अर्थ में वादी क्या हो गया? संज्ञा हो गया ना, विशेष्य हो गया। तो इसलिए हम जाएंगे चौथे ऑप्शन में, मानस में, पूरी तरीके से जो कि संज्ञा है, पूरी तरीके से संज्ञा है, पूरी तरीके से विशेष्य है। मानस किसी का नाम भी हो सकता है और मानस का अर्थ होता है मन। क्या होता है? मानस का अर्थ मन होता है और मन क्या है? संज्ञा है। तो दोनों ही तरह से यह संज्ञा हुई, इसका हम विशेषण की तरह प्रयोग नहीं कर सकते हैं किसी भी अर्थ में। मन का आप जितना भी पर्यायवाची निकाल लो तो ये विशेषण नहीं है, ये पूर्णतः विशेष्य है। इसका जो विशेषण बनता है, इक प्रत्यय लगा देंगे तब बनता है मानसिक, अर्थात जो मन से उत्पन्न हुआ हो, मानसिक, ये विशेषण हो जाएगा। तो यहाँ पे जब युद्ध लड़ाते हैं वादी और मानस में, तो जीतता कौन है? मानस जीतता है। तो विकल्पों में भी टकराव आपको कराना है, यही बुद्धि अपनी लड़ानी है, इसी का तो अभ्यास करना है आपको। इतना आसानी से आपको हल नहीं करना है, आसानी से हल हो सकता है पांच मिनट में, दस मिनट में आप तीस प्रश्न मेंस में और पंद्रह बीस मिनट में प्रीलिम्स में करके खाली हो जाएंगे। लेकिन उससे आपका लाभ क्या होगा? आपका जो समय बच रहा है उसका कैसे आप सदुपयोग करेंगे? तो ऐसे सदुपयोग करेंगे, ठीक है। अगला प्रश्न है, प्रविशेषण को कामता प्रसाद गुरु ने इनमें से क्या कहा है? प्रविशेषण को कामता प्रसाद गुरु ने इनमें से क्या कहा है? तो हमने तो बताया था परसों वाले वीडियो में। तो जो छात्र मेंस में ये प्रश्न पूछा गया था, जो अभ्यास वाला सेशन किए हुए थे, उनको ये पता है कि हमने अभ्यास सेशन में ये चीज डिस्कस की थी और सब सही करके आए थे। अंतर विशेषण इसका अर्थ था, ए वाला राइट आंसर है। अंतर विशेषण कहा है इसको। निम्नलिखित में से एक तथ्य गलत है, अर्थात तीन तथ्य सही होंगे। अब यहां पे आपको सभी तथ्यों को इसका मतलब अच्छे से देखना है। क्या है पहला? विशेषण से संज्ञा की व्याप्ति परिमित हो जाता है, हो जाती है, अर्थात सीमित हो जाती है।
जैसे मोहन एक छात्र है या मोहन एक क्रिकेटर है। अब यहाँ पर क्रिकेटर बना दिए ना आप उसको, फुटबॉलर नहीं है वो, क्रिकेटर है। उसकी व्याप्ति सीमित हो गई। मोहन कुछ भी हो सकता था, लेकिन आपने सीमितता दे दी उसको क्रिकेटर बना करके। तो यहाँ पे संज्ञा क्या काम, विशेषण क्या करता है? संज्ञा के अर्थ को विशिष्ट बनाता है या सीमित कर देता है। तो पहला वाला बिल्कुल सही है। दूसरा, जिस विकारी शब्द से संज्ञा की व्याप्ति मर्यादित या सीमित होती है, सेम यही बात है, उसे विशेषण कहते हैं। दोनों में कोई अंतर नहीं है, कहने का तरीका अलग अलग है, दोनों सही है। प्रयोग की स्थिति के आधार पर अंकित शब्द विशेषण और विशेष्य दोनों है। बिल्कुल अंकित किसी का नाम भी हो सकता है और अंकित कहीं पर कोई चीज़ अंकित है तो कह सकते हैं इसमें ये अंकित है या ये जो अंकित शब्द है ऐसे कह सकते हैं। तो शब्द कैसा है? अंकित है। श्यामपट पर फला शब्द अंकित है, फला वाक्य अंकित है। तो यहाँ पे अंकित का दोनों तरह से प्रयोग कर लिया आपने, विशेषण और विशेष्य की तरह। सी वाला राइट आंसर, सी वाला भी हो गया राइट। विशेषण शब्द सदैव विशेष्य के पहले प्रयुक्त होता है, विशेष्य के बाद कभी प्रयुक्त नहीं होता। तो यहाँ पर कहना चाह रहा है ये कि विशेषण शब्द सदैव विशेष्य के पहले प्रयुक्त होता है, अर्थात ये बात कर रहा है विशेष विशेषण या उद्देश्य विशेषण की। और इसका कहने का मतलब है कि विधेय विशेषण कोई चीजें नहीं होती, अर्थात विशेष्य के बाद कभी प्रयुक्त नहीं होता है। तो क्या हो जाएगा? गलत हो जाएगा ना। दोनों ही तो आपने विशेषण पढ़े, विधेय विशेषण भी पढ़ा और उद्देश्य विशेषण भी पढ़ा, तो डी वाला गलत हो जाएगा, डी वाला राइट आंसर हो जाएगा मतलब आपका। संख्यावाचक विशेषण चौगुना इनमें से क्या है? तो एक गुना, दो गुना, तीन गुना, चार गुना, चौगुना, पांच गुना, छह, जो भी है ये क्या है? आवृत्तिवाचक विशेषण है। निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द मूल रूप से विशेषण है? पहला शब्द, पहला जो हमने पढ़ा था पांडु वाला, ठीक वही ट्रिक जो हमने बताई थी यहाँ पर अप्लाई आप करेंगे। कोई जरूरी नहीं कि चारों का अर्थ आपको मालूम हो, अगर एक शब्द यहाँ पर कठिन भी आ जाए, आपको अर्थ न पता हो, बाकी तीन के अगर पता है तो आप आराम से, चाहे हिंदी के हैं चाहे अंग्रेजी के छात्र हैं, उसका निकाल लेंगे कि विशेषण होगा या विशेष्य होगा। दूसरे तरीके से यहाँ पूछा है कि मूल रूप से विशेषण कौन सा है। ठीक यहाँ पर आप कोई इस प्रश्न पे नहीं ध्यान देना है, आपको देखना है इसमें विशेषण कौन सा है, विशेष्य कौन सा है। प्रश्न को पूछने का तरीका थोड़ा बदल दिया है, तो तरीका देख करके घबराना नहीं है आपको, आपको टैकल करना है, युद्ध लड़ना है, क्योंकि युद्ध क्षेत्र से पीठ दिखाकर भाग नहीं सकते आप।
तो आइए एक एक को हम पकड़ते हैं पहले। पहले परलोक को, सबको, सबसे अंत वाले को पकड़ते हैं। परलोक क्या है भाई? स्थान का नाम है, इहलोक, परलोक। तो ये क्या हो जाएगा परलोक? नाउन है कि नहीं है? जब नाउन है तो फिर नाउन है, संज्ञा है तो ये विशेष है, मूलतः विशेषण नहीं है ये। तो परलोक का जो विशेषण बनता है वो बनता है पारलौकिक। क्या बनता है? पारलौकिक। दूसरा अर्थ को ले लेते हैं। अर्थ मतलब होता है धन। अर्थ किसका पर्यायवाची है? धन का। अब अर्थ का जो <clears throat> पर्यायवाची धन पकड़ लिया आपने, धन क्या है भाई? धन अनकाउंटेबल नाउन होता है, शायद इंग्लिश में यही बोलते हैं, मैं कंफर्म नहीं हूं, बहुत समय हो गया इंग्लिश पढ़े। तो अर्थ शायद अनकाउंटेबल नाउन है, लेकिन है नाउन। जब धन नाउन है तो अर्थ भी नाउन हो गया। अब जब नाउन हो गया तो विशेषण कहाँ से होगा? तो यहाँ पे क्या हो गया अर्थ? ये विशेष्य है, अर्थात संज्ञा है, मूलतः विशेषण नहीं है। परिवार में आइए, परिवार क्या होता है? फैमिली को आप क्या बोलते हो इंग्लिश में? कलेक्टिव नाउन, है ना। ये क्या है? संज्ञा है। तो जब संज्ञा है तो संज्ञा है, विशेषण नहीं है। तो तीनों से आपको पता चल गया कि तीनों संज्ञा है, तीनों विशेष्य होंगे, विशेषण नहीं होंगे। तो मूलतः क्या है ये? ये मूलतः विशेषण नहीं है। परिवार से पारिवारिक हो जाएगा विशेषण, अर्थ से आर्थिक हो जाएगा विशेषण, और परलोक से पारलौकिक हो जाएगा विशेषण। यहाँ पे पतला पे ध्यान दीजिए, हमने दशा आपको बताई थी उदाहरण में। आपने अगर परसों वाले वीडियो में उदाहरण भी पढ़ लिया गुणवाचक विशेषण का तो आपके सारे प्रश्न वहां से सॉल्व हो जाएंगे। उदाहरण में पतला को दशा में हमने बताया था, तो दशा क्या है? दशा कोई चीज अगर बताए तो वो गुणवाचक विशेषण है। तो पतला क्या है? ये गुणवाचक विशेषण है। तो ए वाला राइट आंसर हो जाएगा। दुबला, पतला, ये सब क्या है? दशा बता रहे हैं किसी की। ए वाला राइट आंसर है। ये मूलतः क्या है? विशेषण है। अगला प्रश्न है, वह बहुत खाता है। इस वाक्य में प्रयुक्त बहुत शब्द इनमें से क्या है? तो यहाँ कोई विकल्प में क्रिया विशेषण नहीं दिया है, अर्थात यहाँ पे विशेषण के प्रकारों में फिर आप जाएंगे। क्यों? क्योंकि मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर ही आंसर होगा। यहाँ पे विकल्प में क्रिया विशेषण नहीं है तो विशेषण के प्रकारों में जाएंगे। खाता क्या है? क्रिया है। बहुत क्या है? क्रिया विशेषण है। और क्रिया विशेषण में कि कौन सा विशेषण है? तो बहुत मतलब अनिश्चित है, और बहुत क्या ये खाना को गिना जा सकता है? संख्या हो नहीं सकती है, माप केवल हो सकता है। तो यहाँ परिमाणवाचक विशेषण होगा, और परिमाणवाचक में निश्चित या अनिश्चित, तो यहाँ पे बहुत की बात की गई है, अर्थात ये अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण होगा। यहाँ पर कहीं भी अनिश्चित नहीं दिया है, लेकिन परिमाण बोधक ज़रूर दिया है तो बी वाला राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब आते हैं जो हमने प्रश्न शुरुआत में पूछा था आपसे। क्या पूछा था कि राम एक अच्छा लड़का है, इसमें विशेष्य राम होगा या फिर लड़का होगा? तो आपका जवाब है कि लड़का होगा, है ना? तो राम क्यों नहीं होगा भाई? राम भी तो वही लड़के की ही बात हो रही है, और वो लड़का कौन है? राम है। तो इनडायरेक्टली राम की ही तो तारीफ़ हो रही है कि अच्छा है। तो यहाँ पे आंसर ये हो जाता है ना दोस्तों, यहाँ पे एक टेक्निकल बात आपको बताने जा रहा हूँ, ध्यान रखिएगा आप लोग। टेक्निकल बात ये है, जो नियम है वो यह है कि जो सबसे नजदीकी होगा, जिसकी तारीफ़ की जा रही है, जिस शब्द की, उसको देखा जाता है कि जो अच्छा शब्द है वो नजदीक किसके है। तो अच्छा शब्द ये नजदीक किसके है? लड़का के ना, ठीक लड़के की ये तारीफ़ कर रहा है यहाँ पर, अगर वाक्य में देखें तो। हाँ, इनडायरेक्टली वो राम की तारीफ़ कर रहा है, लेकिन राम के बाद लड़का आता है और लड़का के बाद अच्छा आता है। कैसे कि राम क्या है? अगर पूछा जाए राम क्या है, तो राम क्या है? लड़का है। उत्तर आएगा राम लड़का है। और राम कैसा लड़का है अगर पूछा जाए, तब फिर आएगा अच्छा लड़का है। तो जब क्रम से आप देखेंगे, वाक्य के निर्माण में जाएँगे, तो पहले क्या आया? राम आया। फिर प्रश्न उठा राम कौन है? लड़का है। अब ये लड़का कैसा है? तो अच्छा है। तो पहले राम, फिर लड़का, फिर अच्छा। तो लड़का के नजदीक हुआ अच्छा। क्रम से लगाएँगे ना, पहले राम आया, फिर लड़का आया और फिर आया अच्छा। वाक्य पे मत जाइए, वाक्य में तो ये भी हो सकता है, एक हटा दीजिए तो राम अच्छा लड़का है। अब बताइए, अब यहाँ पे आप कहेंगे राम के भी नजदीक उतने ही हैं और उतना ही लड़के के भी नजदीक है अच्छा। नहीं, वाक्य निर्माण में आप जाएँगे, सबसे पहले राम आएगा, फिर प्रश्न आएगा कि राम कौन है? राम एक लड़का है, और कैसा लड़का है? तो अच्छा लड़का है। तो वाक्य निर्माण में जब आएँगे तब आपको समझ में आएगा कि भैया ये जो अच्छा है ना वो लड़के के नजदीक है। एक और टेक्निकल चीज बताता हूं, अगर ऐसे ना पकड़ में आए तो। यहाँ पे आप ये देखिए कि राम और अच्छे के मध्य का जो स्थान है और अच्छा और लड़के के मध्य का जो स्थान है, इनमें से कौन सा स्थान में कोई शब्द जोड़ा जा सकता है आसानी से?
तो यहाँ पर राम एक अच्छा लड़का है या राम बहुत अच्छा लड़का है या राम वहाँ का सबसे अच्छा लड़का है या फिर राम स्कूल का या विश्वविद्यालय का एक अच्छा लड़का है। लेकिन ये अच्छा और लड़का की जो पोजीशन है ये सेम है। इससे भी आपको पता चल जाएगा कि ये लड़के के नज़दीक अच्छा है। बस समझ की बात, थोड़ा समझना जब शुरू कर देंगे तो ये सब सवाल बहुत अच्छे से आप हल कर लेंगे। तो दोनों तरीके से आप देख सकते हैं कि अच्छा जो है वो नज़दीकी रूप से लड़के की तारीफ, प्रत्यक्ष रूप से लड़का शब्द की तारीफ कर रहा है, अप्रत्यक्ष रूप से राम की तारीफ कर रहा है। तो यहाँ पर विशेष क्या हो जाएगा? अगर पूछा जाए कि राम एक अच्छा लड़का है या राम अच्छा लड़का है, तो यहाँ पे विशेष लड़का हो जाएगा, विशेषण अच्छा हो जाएगा। समझ में आई बात? तो आप लोगों ने जिसने लड़का लगाया था वो सही है। अगर आपका कुछ डाउट है इसमें, कोई भी प्रश्न है, आप पूछ सकते हैं। एक हम कार्यक्रम स्टार्ट करने जा रहे हैं R O A R O के लिए। ये पीसीएस में भी काम आएगा, आप लोग पीसीएस प्रीलिम्स जिनको देना है उसमें भी काम आएगा। तो एक ग्रुप बनाने जा रहे हैं, जो छात्र पहले से ही जुड़े हैं उनको अभी कार्यक्रम की जानकारी दे दी जाएगी। जो लोग पेड ग्रुप में नहीं जुड़े थे वो इस ग्रुप में जुड़ सकते हैं। तो इसमें करेंगे क्या कि इसमें डेली वाइज, जैसे कल हमको क्या पढ़ना है, पूरी प्रक्रिया सुबह से लेकर शाम तक आपको हम सिलेबस देंगे पढ़ने के लिए और उसकी पीडीएफ वीडियो जो भी होगी प्रोवाइड करवाएँगे, ताकि उतने समय में आप पढ़िए। आपको समय देना है बस उस चीज़ को पढ़ना है। अगर उस दिन किसी पार्टिकुलर डे पे, जैसे मान लो आप, मैंने कल कह दिया कि आपको सुबह आठ से दस हम पीडीएफ देंगे एक, उसमें आपको मॉडर्न हिस्ट्री की पीडीएफ मिलेगी, ये पढ़ना है आपको। और मान लो मॉडर्न हिस्ट्री के आप बादशाह हो, सब पढ़ा है, तो ये समय आपको, आप ये फॉलो मत करिए, इस समय रिवीजन करिए किसी चीज का। तो ये भी आप कर, करेंगे, ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि आप उस कार्यक्रम के अनुसार कितना चलते हैं, क्योंकि हंड्रेड परसेंट चलना तो हमको लगता है किसी भी चीज़ के लिए, किसी के लिए भी, हमारे लिए भी, किसी के लिए भी संभव नहीं है। लेकिन अगर आप इसको sixty to seventy percent follow कर लेंगे तो कि कोई परीक्षा आपकी रुकेगी नहीं।
कॉन्फिडेंटली आप यहाँ पर आप जाके टैकल करेंगे एग्ज़ाम को। तो ये प्रारंभ होने वाला है। एक दिन पहले हम बता देंगे कि कल इतने बजे सुबह ये मिलेगा, इतने बजे दोपहर ये मिलेगा, शाम को ये मिलेगा, आपको पढ़ते चलना है। बहुत इम्पैक्टफुल वो कार्यक्रम रहेगा, आपको बहुत ज़्यादा लोड भी नहीं पड़ेगा, बहुत आसानी से चीज़ें तैयार होती जाएंगी, रिवाइज भी होती जाएंगी साथ साथ। तो पूरा प्रोग्राम हिंदी और जीएस का उसमें चलेगा। तो आप लोग चाहें तो संपर्क कर सकते हैं इसके लिए 7905901018 पर। ठीक पाँचवें दिन से ये कार्यक्रम स्टार्ट होगा। डेट और जो शेड्यूल है इसके बारे में और विवरण हम अलग वीडियो में आपको देंगे। इस वीडियो से संबंधित अगर कोई आपको डाउट है तो आप पूछ सकते हैं। आपका फीडबैक हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, ज़रूरी है, आप ज़रूर दीजिएगा। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।